हमने देखा कि JavaScript के अंदर डॉम होता है और डॉम को एक ट्री रिप्रेजेंटेशन से दिखाया जा सकता है। HTML होता है, हेड होता है, उसके बाद बॉडी होता है, बॉडी के अंदर अलग-अलग तरह के एलिमेंट्स हो सकते हैं। ये सब चीज़ें हम लोगों ने सीखी थी। अब हम लोग देखेंगे कि चिल्ड्रन क्या होते हैं और किस तरह से किसी भी एक एलिमेंट के चिल्ड्रन को, उसकी सिबलिंग को, उसके पेरेंट को प्राप्त किया जा सकता है। चलते हैं और इस तरह के नेविगेशन को समझते हैं आज के वीडियो में। Let's get started. तो मैं सबसे पहले तो मैं एक रैपल बना लूँगा, थर्टी सेकेंड रैपल अपनी। तो यहाँ पर मैं जाऊँगा रैपलेट होम पर, और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि आपने रैपल बनाना दिखाना छोड़ दिया, मतलब कैसे बना रहे हो रैपल को ये दिखाना छोड़ दिया। तो यार उसका रीज़न यही है कि मुझे लगता है कि रैपल बनाना बहुत आसान है, तो आप लोग बना ही लोगे, इसलिए मैंने बनाना छोड़ दिया, ठीक है। बट यहाँ पर क्या मेरा नेट स्लो है? नहीं, मेरा नेट स्लो नहीं है। मैं यहाँ पर एक क्रिएट पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर simply H T M L, C S S, JavaScript की सहायता से ही रैपल को क्लिक करूँगा और हम यहाँ पर चिल्ड्रन के बारे में देखेंगे कि चिल्ड्रन क्या है और किस तरह से चिल्ड्रन को एक्सेस किया जा सकता है JavaScript की सहायता से डॉम में, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा कि एक तो ये CodeWithHarry डॉट कॉम को खुला रहने देता हूँ और एक बूटस्ट्रैप की वेबसाइट को भी खुला रहने देता हूँ और बाकी सारे बंद कर देता हूँ यार, ठीक है। तो उस मैंने नोट्स ही बंद कर दिया यार। चैप्टर सेवन बैंक्रप्सी। अब यहाँ पर देखो हम लोग चिल्ड्रन के बारे में पढ़ेंगे। Direct as well as deeply nested elements of an element are called its children. जैसे कि मान लो आपके पापा हैं, आपकी मम्मी हैं, उनके आप लोग बेटे हैं, उसी तरह से ये मेटा टैग इस हेड के ओपनिंग क्लोजिंग टैग का बेटा है, ठीक है। सिंपल है इतना तो भाई, इतना समझ में आता है यार, बहुत ही सिंपल है ये तो, ठीक है। उसी तरह से ये जो हेलो वर्ल्ड टेक्स्ट नोड है वो इस बॉडी ओपनिंग क्लोजिंग टैग का बेटा है, ठीक है। ये स्क्रिप्ट जो है एक बेटी है, किसकी बेटी है? बॉडी ओपनिंग क्लोजिंग टैग की बेटी है, ठीक है। भाई देखो इतना तो सबको समझ में आना चाहिए, नहीं आ रहा है अगर तो भाई मतलब आएगा यार, क्यों नहीं आएगा, ये बात बोलनी नहीं चाहिए मेरे को, ठीक है। अब मान लो मैं यहाँ पर एक, एक डिव टैग लगाता हूँ मान लो, ठीक है। मैं यहाँ पर एक पैराग्राफ लिखता हूँ और उस पैराग्राफ के अंदर मैं लिखता हूँ this is me and I am great, ठीक है। और ये करने के बाद मैं मान लो इसको सेव करता हूँ और यहाँ पर इसको रिलोड करता हूँ तो आप लोग देखोगे this is me and I am great यहाँ पर लिख कर आ गया, नो सरप्राइजेस there, ठीक है। तो इसका जो बेटा है वो है पैराग्राफ टैग, पैराग्राफ टैग का भी बेटा है ये टेक्स्ट नोट, ठीक है। तो चिल्ड्रन समझ गए आप लोग क्या होते हैं, ठीक है। पेरेंट समझ गए आप क्या होते हैं। पी का पेरेंट है डिव टैग, इस डिव टैग का पेरेंट है बॉडी, ठीक है। ये तो सबको समझ में आता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। तो अब हम पढ़ते हैं कि यहाँ पर आ, किस बारे में बात की जा रही है। Direct as well as deeply nested elements of an element are called its children, ठीक है। चाइल्ड नोड्स क्या होते हैं? Element there are direct children, जैसे कि आ, आपके दादाजी के भी आप बेटे ही हैं, ठीक है, लेकिन आपके पापा के आप डायरेक्ट चिल्ड्रन हैं, तो जो है वो आपके पापा हैं, इसलिए वो आपके दादा हैं। इसी, इसलिए चाइल्ड नोड्स की जब बात की जाती है तो डायरेक्टली जो चिल्ड्रन होते हैं उनको चाइल्ड नोड्स बोला जाता है। Elements that are direct children, ठीक है, for example head and body are children of H T M L, ठीक है, हेड और बॉडी एच टी एम एल के चिल्ड्रन है, डायरेक्ट चिल्ड्रन है, क्योंकि एच टी एम एल के अंदर सीधे हेड आता है, एच टी एम एल के सीधे अंदर बॉडी आता है। और हेड और बॉडी क्या है? हेड और बॉडी है सिबलिंग्स आपस में, ठीक है। जैसे यार रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम लोग यूज़ करते हैं टर्म्स को, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर भी करना है। सिबलिंग्स, ठीक है, कौन कौन सिबलिंग है और कौन कौन सिबलिंग है यहाँ पर? क्या ये पैराग्राफ टैग की कोई सिबलिंग है? नहीं, लेकिन अब मैं पैदा कर रहा हूँ इसकी सिबलिंग। अब देखो यहाँ पर डिव के अंदर एक पैराग्राफ टैग है, एक स्पैन टैग है। इस स्पैन के पिता भी ये डिव है, इस पैराग्राफ टैग के पिता भी ये डिव है। तो डिव के दो बेटे हैं, दोनों आपस में सिबलिंग्स हैं, ठीक है। सिंपल है कि नहीं है? लिख दो कमेंट में, सिंपल है, ठीक है। इंटरेक्शन होते रहना चाहिए। अब यहाँ पर देखो डिसेंडेंट नोड्स क्या होता है, ठीक है। All nested elements, children and their children and so on, ये डिसेंडेंट नोड्स होते हैं, ठीक है। जितने भी एलिमेंट्स हैं उसके अंदर का एलिमेंट, उसके अंदर का एलिमेंट, जैसे कि अगर मैं कहूँ एच टी एम एल के डिसेंडेंट नोड्स कौन कौन से हैं, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है। अब हेड के डिसेंडेंट नोड्स कौन से हैं, ये भी है, ये भी है, टाइटल भी है, टेक्स्ट नोड भी है, ये भी है, ठीक है। बॉडी के डिसेंडेंट नोड्स कौन से हैं, डिव भी है, पैराग्राफ भी है, स्पैन भी है, इसके अंदर कुछ होता तो वो भी होता, ठीक है, सिंपल है। तो ये डिसेंडेंट नोड्स हो गए। अब फर्स्ट चाइल्ड, लास्ट चाइल्ड और चाइल्ड नोड्स को किस तरह से एक्सेस करना है ये मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। अब मान लो कि मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ कि जो डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी है उसके अंदर उसका जो पहला चाइल्ड है वो एक्सेस करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर अपनी स्क्रिप्ट में क्या लिखूंगा, मैं सिंपली लिखूंगा console dot log document dot body dot first child. और अगर मैं ये काम करके इस पेज को रिलोड करूँगा तो आप लोग देखो मेरी कंसोल में क्या आएगा, क्या आएगा लिखकर, टेक्स्ट नोड है, ठीक है। फर्स्ट चाइल्ड, चाइल्ड क्या है, एक टेक्स्ट नोड है, आप देख सकते हो फर्स्ट चाइल्ड टेक्स्ट नोड है। क्यों है टेक्स्ट नोड वो भी बताता हूँ आप लोगों को। जो डिव है ना, ये एक टेक्स्ट नोड के बाद आ रहा है, एक टेक्स्ट नोड है जो कि ये स्पेस ले रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको इस तरह से कर दूँ कुछ, तब ये आंसर बदल के डिव हो जाएगा। दिखाता हूँ आपको, ये देखो डिव हो गया अभी, ठीक है, ये वाला डिव आ गया, ठीक है। तो हुआ क्या यहाँ पर कि जब हम फर्स्ट चाइल्ड का इस्तेमाल करते हैं तो टेक्स्ट नोड्स भी काउंट होते हैं और एक छिपा हुआ टेक्स्ट नोड है यहाँ पर, आप देख रहे हो बॉडी के बाद अगर मैंने यहाँ पर एक एंटर दे दिया तो एक टेक्स्ट नोड है जिसके अंदर ये एक स्पेस है। तो इस प्रॉब्लम से कैसे हमें जूझना ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल के लिए आप लोग ये समझ लो कि यहाँ पर एक स्पेस है कुछ इस तरह से, ठीक है। और ये भी एक नोड है जो कि एक टेक्स्ट नोड है। ये मैं आपको बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम से कैसे निपटना है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए फर्स्ट चाइल्ड के बारे में हमने जान लिया। लास्ट चाइल्ड की बात करें तो हमें लास्ट चाइल्ड जो है वो मिल जाएगा, और चाइल्ड नोड्स हम करेंगे तो वो भी हमें सारे के सारे चाइल्ड नोड्स जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैं ऑल्ट शिफ्ट डाउन दबाता हूँ, ठीक है। फर्स्ट चाइल्ड मैंने आपको दिखाया क्या होता है, मैं आपको अब लास्ट चाइल्ड दिखाऊंगा और इसके बाद मैं आप लोगों को चाइल्ड नोड्स ये दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये करने के बाद अगर मैं इसको रिलोड करूँ तो आप लोग यहाँ पर देखो जो फर्स्ट चाइल्ड है वो एक टेक्स्ट है, लास्ट चाइल्ड एक स्क्रिप्ट टैग है जैसे कि हमें मालूम ही है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो नोड लिस्ट हमें यहाँ पर मिली है, ये किस लिए मिली है, ये हमें सारे के सारे चाइल्ड्स की नोड लिस्ट मिली है। इसमें टेक्स्ट नोट्स भी हैं, कमेंट नोट्स भी हैं। आप देखो यहाँ कमेंट है, स्क्रिप्ट है, टेक्स्ट नोट, स्टाइल भी है, सब कुछ है यार, कई चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो ये सारे के सारे चाइल्ड हमको रिटर्न करता है। तो यही बात मैंने यहाँ लिखी हुई है, फर्स्ट चाइल्ड, पहला चाइल्ड, लास्ट चाइल्ड, आखिरी चाइल्ड। देखो सबसे बढ़िया चीज़ पता है मुझे क्या लगती है डॉम मैनिपुलेशन की, कि यहाँ पर होता क्या है ना कि आप लोगों को जो नाम पढ़ने में आएगा उससे समझ में आ जाएगा कि क्या हो रहा है, ठीक है। फर्स्ट चाइल्ड का मतलब पहला चाइल्ड, लास्ट चाइल्ड का मतलब आखिरी चाइल्ड, चाइल्ड नोट्स का मतलब सारे चाइल्ड नोट्स, और आप क्या लेना चाहते हो बताओ, ठीक है। फॉलोइंग इज ऑलवेज ट्रू, सारे चाइल्ड नोड्स का पहला ले लो या एलिमेंट डॉट फर्स्ट चाइल्ड ले लो, बात बराबर है, समझ रहे हो, ऑब्वियस है यार। सारे चाइल्ड नोड्स का पहला ले लो या पहला ले लो चाइल्ड, एक ही बात है। ये चीज़ यही करती है। जो L M dot first child है वो एक कन्वीनियंस फंक्शन कह लो या सिंटैक्टिक शुगर कह लो, इसके लिए होती है L M dot child node zero. लेकिन एक बात याद रखना, L M dot child node सारे नोड्स को एक्सेस करेगा, L M dot first child optimize होता है सिर्फ एक नोड को उठाने के लिए, तो ये, ये भी ध्यान रखना, सिर्फ सिंटैक्टिक शुगर ही नहीं है, ठीक है। L M dot child nodes का आखिरी node is equal to element dot last child. आखिरी नोड कैसे, L M dot child nodes dot length और माइनस वन किया क्योंकि इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होती है। तो मान लो लेंथ फाइव है यानी कि फाइव एलिमेंट है, तो इंडेक्स फोर वाला एलिमेंट आखिरी होगा क्योंकि गिनती जीरो से स्टार्ट होती है इंडेक्स में, ठीक है, इसलिए माइनस वन किया यहाँ पर, फाइव का फोर हो गया, जीरो वन टू थ्री और फोर, ठीक है, समझ ही गए होगे आप लोग। ये L M dot last child के बराबर होगा। There is also a method L M dot has child nodes to check whether there are any child nodes, ठीक है। ये ट्रू रिटर्न करेगा अगर चाइल्ड नोड्स होंगे, वरना फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जो चाइल्ड नोड्स है वो एक एरे की तरह लग रहा होगा आपको, आपको लग रहा होगा यार ये तो एक एरे है, ठीक है, इसमें आप एरे के फंक्शंस लगा सकते हो, ऐसा लगेगा आपको, लगा नहीं सकते, मैं बता रहा हूँ लगेगा ऐसा आपको, ठीक है, लेकिन सच में एक नोड लिस्ट है, ठीक है। और अगर आप लोग चाहते हो इसको एक एरे में कन्वर्ट करना तो आपको कुछ इस तरह से करना पड़ेगा, मैं बताता हूँ कैसे करना पड़ेगा। आपको कहना पड़ेगा let A R R is equal to array dot from, अब ये एक एरे बन गया, अब ये एक एरे बन गया, ठीक है। अब जो चीज़ प्रिंट होगी मैं रिलोड करूँगा तो वो एक एरे प्रिंट होगा, ये एक एरे है, ठीक है, ये एक एरे है, पहले एरे नहीं था, पहले क्या था, नोड लिस्ट थी, ठीक है। तो ये भी समझ में आ गया आप लोगों को। Child nodes looks like an array but it's not actually an array but a collection. We can use array dot from to convert it into an array, ठीक है। इसीलिए एरे मेथड काम नहीं करेंगे नोड लिस्ट पर, HTML कलेक्शंस पर हम इनकाउंटर करेंगे HTML कलेक्शंस को भी, तो उन पर भी एरे के जितने भी मेथड्स हैं वो काम नहीं करेंगे, ठीक है। सो आने वाले वीडियोस में हम लोग क्या करेंगे ये समझेंगे कि डॉम कलेक्शंस क्या है, उनके बारे में कुछ प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, सिबलिंग्स के बारे में पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल भी करेंगे। रैपर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और उसी के साथ साथ आप लोगों को मैं आने वाले वीडियोज़ में कुछ अच्छी वेबसाइट्स भी बनाकर दिखाऊंगा जो एक्चुअली यूज़फुल होंगी। अभी हम कुछ बेसिक्स देख रहे हैं तो शायद उतनी धमाकेदार वेबसाइट्स हम बना नहीं पा रहे हैं, ठीक है। सो अगर आपने JavaScript की Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर एक्सेस करना। यहाँ क्लिक करके इसे करना बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके इसको करना सेव। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.